वीडियो में हम आपसे चर्चा करते हैं जो बहुत पॉपुलर लॉ है, NEWTON'S THIRD LAW OF MOTION। It seems to be very easy, बहुत आसान लगता है और हर व्यक्ति के मुंह के ऊपर होता है। आज हम इसके बारे में जानने की कोशिश करेंगे। तो हम शुरू करते हैं सबसे पहले Newton second law of motion से, जिसको आपने ऑलरेडी पढ़ रखा है, Newton second law of motion. Newton second law of motion. Newton second law of motion जो है वे एक एक्सटर्नल फोर्स का कंसेप्ट देता है कि फॉर एग्जांपल कि आपके पास एक मास है m और वो किसी ए पॉइंट के ऊपर लोकेट है, उसका लोकेशन है पॉइंट ए, और आफ्टर सम टाइम, कुछ समय के बाद वो मास जो है वो बी पॉइंट पर पहुंच जाता है। यहाँ उसकी वेलोसिटी u होती है, इनिशियल वेलोसिटी, और इस पॉइंट के ऊपर उसकी वेलोसिटी जो है वो v हो जाती है। सो, यदि वेलोसिटी चेंज हुई है इसका मतलब देयर इज एक्सेलरेशन। सो यहाँ एक्सेलरेशन एग्जिस्ट करता है। सो, इस एक्सेलरेशन के लिए आपको एक फोर्स अप्लाई करना पड़ता है and this force is the external force. This is the external force that, that acts on the body. अब सवाल ये है कि इस एक्सटर्नल फोर्स का सोर्स क्या है। Question is, what is the source of this external force? What is the source of this external force? So एक इसका रेलेवेंट आंसर ये है कि the source of this external force is other body. कोई दूसरी बॉडी के साथ आप इसके ऊपर फोर्स लगाते हैं। So the source of external force is the other body. इस चर्चा को फिर हम आगे बढ़ाते हैं, किस तरीके से आप मोशन को गहराई से जानने में कामयाब होंगे। एक और आपके साथ उदाहरण करते हैं कि फॉर एग्जांपल कि आप बिलियर्ड खेल रहे हैं, ये बिलियर्ड का टेबल है और या बच्चे कंचे खेलते हैं गांव में, तो उसका उदाहरण आप ले सकते हैं। कोई एक उदाहरण, यहाँ एक बॉल है, so this this ball is B and this ball is A, right. अब इस बॉल को आप यहाँ से हिट करते हैं स्टिक के साथ, ये बॉल जाती है और ए के साथ टकरा जाती है। It will strike to this ball. आपको ऐसा लगेगा कि जो बॉल ए है वो बी के ऊपर टकराने के बाद फोर्स लगाएगी, force on B because of A. अब सवाल ये है कि क्या ए के ऊपर बी फोर्स लगाएगी या नहीं, ये आपने सोचना है। ये आपके लिए असाइनमेंट है, पर इस डिस्कशन को करते करते आपको खुद आइडिया हो जाएगा कि क्या आ, जो बॉल बी है जो रेस्ट में है वो क्या ए के ऊपर भी फोर्स लगाती है? एक उदाहरण, ये आपका पास फर्स्ट एग्जांपल हो गया सेकेंड लॉ ऑफ मोशन का, और ये दूसरा एग्जांपल जो आप नेचर में देखते हैं और आपने सोचना है साथ में, एक साइंस पढ़ने वाला बच्चा जो है वो सोचने के लिए जाना जाता है। तीसरा एग्जाम्पल हम आपके साथ करते हैं, जो थर्ड एग्जाम्पल इज, तीसरा एग्जाम्पल है कि आप, आपने एक स्प्रिंग देखा, आपके बॉल पेन में स्प्रिंग होते हैं, आ, ये देखिए आप उसको प्रेस करते हो उसके बीच में स्प्रिंग ऐसा होता है, ओके। ये स्प्रिंग है जिसकी अपनी कोई एक लेंथ एल है। आप क्या करते हैं, इसके ऊपर एक फोर्स लगाते हैं एफ वन। इस फोर्स को लगाने के बाद क्या होता है कि ये जो स्प्रिंग है वो दबने के बाद बहुत ऐसे दब जाता है और इसकी जो ये लेंथ है एल टू हो जाती है, और you are pressing it, compressing it with this force F one. अब आप खुद अंदाज़ा लगाइए, खुद फील किया होगा आपने कि यदि फोर्स एफ वन नीचे की ओर आप लगा रहे हैं, आप इसको कंप्रेस कर रहे हैं, so there is some opposite force, this is restoring force acts in the opposite direction. ये, ये फोर्स जो है वो अपवर्ड डायरेक्शन में काम करेगा, इस डायरेक्शन में काम करेगा। So in this case F one is equal and opposite to F two. अब इसी कंसेप्ट के साथ आपने इसके ऊपर भी सोचने की कोशिश करनी है। एक आपको और उदाहरण देते हैं, इसमें आपने देखा कि जो दो बॉडीज थी वो एक दूसरे के कांटेक्ट में थी, एक दूसरे के संपर्क में थी। जब एक बॉडी दूसरे बॉडी के ऊपर फोर्स लगा रही थी तो यहाँ दोनों केसेस में जो दोनों बॉडीज हैं वो एक दूसरे के कांटेक्ट में हैं, राइट। पर ऐसा भी हो सकता है, देखिए ज़रा हम इस बात को आगे एक्सटेंड करते हैं, ऐसा भी हो सकता है कि जैसे आजकल आप आम खा रहे हैं, ये आपको आम का पेड़ बना देते हैं और इस आम के पेड़ के ऊपर बहुत मीठे मीठे आम हैं, राइट। अब इस आम के पेड़ से एक आम नीचे की ओर गिरता है और इसको हम पका हुआ आम, लाल आम बना लेते हैं ताकि आपको मुंह में पानी आ जाए। ये आम है, ओके। अब आम जो है ये ज़मीन पर गिरता है, अर्थ के ऊपर गिरता है। सवाल ये है, अब अर्थ और मैंगो जो है इनके बीच में कोई कांटेक्ट नहीं है, तो अर्थ जो है वो मैंगो को खींच रही है अपनी ओर। So force on mango by earth, और यहाँ से फोर्स लग रहा है force on mango by earth and force on earth by mango, right. तो अब ये दोनों एक दूसरे के कांटेक्ट में तो नहीं है, there is no contact, no physical contact. एक ऐसा केस है नो फिजिकल कंटेक्ट, इसमें कोई फिजिकल कांटेक्ट नहीं है। So without being in the physical contact earth is attracting the mango toward its side. But question is, क्या मैंगो भी अर्थ को अट्रैक्ट करता है? तो इसका जो आंसर ये है कि जो force on mango by earth is equal to force on earth by mango, ये दोनों ही एक दूसरे के इक्वल होते हैं और ऑपोजिट होते हैं। पर आप सवाल ये है कि बच्चे सवाल कर सकते हैं कि सर आप ये बताइए कि ये आप हमें क्या पढ़ा रहे हैं, तो हमें तो दिखता है कि आम ही नीचे की ओर जा रहा है और जो अर्थ है वो तो ऊपर को कभी जाती हमें दिखती नहीं, तो हम छोटे-छोटे बच्चे हैं, पर आप हमें ऐसे मत सिखाइए, हमें बुद्धू मत बनाइए। पर बच्चों ऐसा नहीं है, क्योंकि आपको पता है, अपना फार्मूला पढ़ा है according to Newton second law of motion, F is equal to mass time acceleration. तो जो एक्सेलरेशन होता है वो होता है force upon mass of the object, right. अब यदि इस एक्सेलरेशन को आप मैंगो के केस में देखें तो force upon mass of the mango, mango का जो मास होगा वो बहुत कम होगा, तो उसका एक्सेलरेशन बड़ा ज़्यादा होगा। एक्सेलरेशन बड़ा ज़्यादा होने का मतलब है जो मैंगो की वेलोसिटी जो चेंज होगी उसका आपको आइडिया हो जाएगा। अब यही एक्सेलरेशन आप अर्थ के लिए करें, देखिए ये फार्मूला अर्थ के लिए लगाएँ, force upon mass of the earth. अब mass of the earth mango के कंपैरिजन में बहुत बड़ा होता है। आपने मैथ मैथमेटिक्स पढ़ा है, यदि डिनोमिनेटर बड़ा होगा तो जो जो आंसर है, रेशो का जो आंसर आएगा, न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर का जो आंसर आएगा वो बहुत स्मॉल हो जाएगा। इसलिए जब पेड़ से मैंगो नीचे गिरता है, पेड़ से आम नीचे गिरता है, तो जैसे आपको आम नीचे आते हुए दिखता है, ऐसे अर्थ भी ऊपर की ओर जाती है, पर उसका मास बहुत ज़्यादा होने की वजह से आप उसकी चेंज इन वेलोसिटी को ऑब्जर्व नहीं कर पाते हैं। ये इसका एक रेलेवेंट आंसर है। हम अपनी चर्चा को आगे फिर जारी रखते हैं। तो अब हम धीरे धीरे NEWTON'S THIRD LAW OF MOTION, जो हमारे आर्टिकल का डिस्कशन का हेडिंग है, उसकी ओर हम प्रोसीड करते हैं। सवाल कि जो न्यूटन मैकेनिक्स है, इसमें हम न्यूटन के गति के नियमों के बारे में चर्चा कर रहे हैं और ये न्यूटन की गति का तीसरा नियम है। आ, न्यूटन ने कहा कि आ, जब फोर्स कभी भी किसी बॉडी के ऊपर काम करेगा तो वो सिंगल नहीं करेगा, वो हमेशा पेयर में होगा। तो जैसे मान लो टू बॉडीज इंटरेक्ट करती हैं, जैसे आपके पास एक बॉडी है उसका नाम हम ए रखते हैं और दूसरी बॉडी है उसका नाम हम बी रखते हैं। तो यदि ए बॉडी बी के ऊपर फोर्स लगाती है तो उसको हम बोलेंगे force on body B by A.
और वो इस डायरेक्शन में होगा, force on B by A. और ये फोर्स जो ऑपोजिट फोर्स ऐसे होगा, force on A by B. तो न्यूटन के अनुसार ये दोनों फोर्स इक्वल होते हैं और ऑपोजिट डायरेक्शन में होते हैं और हमेशा ये पेयर में काम करते हैं। Force act on, uh, the two bodies always in pair, interacting bodies always act in the pair, and a force on A by B, इसको पढ़ना कैसे आप देख लें, and force on B by A, ये इक्वल होते हैं और ऑपोजिट डायरेक्शन में होते हैं, राइट। हम अपनी चर्चा को आगे बढ़ाते हैं। तो इस, इसको एक कंक्लूडिंग स्टेटमेंट के फॉर्म में न्यूटन ने इसको ऐसे लिख दिया, to every action, to every action there is, to every action there is always, always equal and opposite reaction. To every action there is always equal and opposite reaction. और ये जो, आ, लॉ है इतना सिंपल है कि हर आदमी की जुबान पर घूमता रहता है, हर आदमी बोलता है that to every action there is equal and opposite reaction. So the new term arises from the third law of motion is action and reaction. अब हमें एक्शन एंड रिएक्शन को क्लैरिटी से आगे समझना है कि इन दोनों के बीच में भेद कैसा है, कि क्या एक्शन कौन सा पार्ट होता है, रिएक्शन कौन सा पार्ट होता है। इसको तह से जानने की बहुत ज़रूरत है क्योंकि इसमें मिसकंसेप्शन बहुत ज़्यादा होती है। तो इसको, इसको समझने के लिए हम इसको चर्चा को आगे फिर बढ़ाते हैं। ये टर्म एक्शन और reaction in the third law means nothing, ये फोर्स के ही नाम है। एक्शन भी फोर्स ही है, एक्शन भी फोर्स ही है और जो रिएक्शन है वो भी फोर्स ही है। तो इसमें मिसकंसेप्शन ये हो जाती है कि एक, एक फिजिकल कंसेप्ट के दो नाम जब आप रखते हैं then it will become sometime confusing. तो इसको सिंपल और क्लियर बेस यदि हमने लिखना हो तो आप इस लॉ को, अ, रिवर्ट करके आप कुछ इस तरीके से लिखें। जब आपको पूछा जाए कि, अ, define NEWTON'S THIRD LAW OF MOTION, तो आप इस फर्स्ट स्टेटमेंट की जगह सेकंड स्टेटमेंट लिखें। पहला ये है, force always occur in pair, force always occur in pair, ऐसा लिखें कि फोर्स हमेशा पेयर में काम करता है, ऑलवेज अकर इन पेयर्स। आगे स्टेटमेंट को जारी रखें, force on body A, force on body A by B, force on body A by B is equal, is equal and opposite to and opposite to the force on the body B, body B by A, B by A. अब देखिए आप इसको डायग्राम से आप समझने की कोशिश करिए कि आपके पास यदि दो बॉडी है और दो बॉडी एक से साथ एक दूसरे के साथ टकरा रही है, ए एंड बी, इसके ऊपर भी मैंने एक्सप्लेनेशन दी है। तो जो ए बॉडी है वो इसके ऊपर एक फोर्स लगा रही है, तो इसको हम बोलेंगे force on body B by A. Force एक वेक्टर क्वांटिटी है। तो जो बॉडी बी है इसको आप रेड एरो से आप देख सकते हैं ऐसे करके, तो फोर्स जो बी बॉडी है वो ए पर लगा रही है, तो force on A by B. तो इसको आप ऐसे ले सकते हैं कि F A B is equal, equal and opposite to F B A. So this is, uh, the clear and, uh, precise definition of, uh, the NEWTON'S THIRD LAW OF MOTION. चर्चा आगे फिर जारी रहेगी कि जो टर्म एक्शन और रिएक्शन हमने इस्तेमाल किया है, यदि इस फर्स्ट स्टेटमेंट में देखिए एक्शन और रिएक्शन नाम का एक वर्ड का हमने इस्तेमाल किया है, ये एक, एक, एक रॉन्ग इंप्रेशन डालता है। हम इसमें ऐसा समझते हैं कि जो एक्शन है वो कॉज है, we take action as a cause and reaction as effect, we take reaction as effect. So but it is not like that. We take action and reaction as a cause and effect, but it is not so. It is not like this. There is no cause and effect relationship. There is, there is no cause and effect relationship. Cause and effect relationship. इसको आप समझने की कोशिश करें। Cause and effect relationship का मतलब ये है कि जब ए बॉडी बी में टकराती है तो ए, जो बॉडी बी रिएक्ट करती है वो ए की वजह से करती है, बट ऐसा नहीं है। इसको आपने ऐसे समझना है, by the same reasoning one of them may be called action, और इसमें आप किसी एक फोर्स को एक्शन कह देंगे। यदि आप इस केस को लें तो आप इसको एक्शन कह देंगे और जो बी इसके ऊपर फोर्स लगाएगी उसको आप रिएक्शन कह देंगे, पर एक रॉन्ग आइडिया होगा, हम ऐसा नहीं कर सकते। अब इसको आप ये इसमें क्लैरिटी करने के लिए आप इसको आगे फिर हम चर्चा करते हैं। जो एक्शन और रिएक्शन होते हैं, द फोर्सेस, ये जो एक्शन एंड रिएक्शन फोर्सेस हैं, ये acts on the different bodies. फिर आप चलिए आगे, action and reaction acting on the different bodies, ये बॉडी ए और ये बॉडी बी, राइट। कंसिडर करिए, जैसे हमने ये, ये बॉडी ए और बी को हमने कंसिडर किया, तो इसको हम थर्ड लॉ ऑफ मोशन से कैसे लिखेंगे? तीसरी बार लिख दिया मैंने, force on A because of B is equal to force on B because of A, और ऑपोजिट डायरेक्शन में होगा।
इसमें हम क्या सीख रहे हैं कि दोनों ही फोर्स इक्वल हैं और ऑपोजिट है। So thus if we are considering the motion of any one body, so दोनों में से किसी एक फोर्स का यदि आपको नॉलेज हो जाए तो वो काफ़ी है। मतलब ए के ऊपर बी कितना फोर्स लगा रहा है, बी के ऊपर ए कितना फोर्स लगा रहा है, दोनों को जानने की ज़रूरत नहीं है। और जो फोर्स ऑन द बॉडी, वो both this forces act on the body at the same time, so there is no cause and effect relationship. मतलब ऐसा नहीं है कि ए बॉडी जो है इसके ऊपर फोर्स लगाएगी तब बी बॉडी रिएक्ट करेगी, it is not like that. अब दोनों में से किसी एक को एक्शन ले सकते हैं, किसी दूसरे को रिएक्शन ले सकते हैं, because both act at the same time. So but इसमें एक एक सवाल और है, इसमें जो लॉजिकल uh, सवाल है कि क्या आप इन दोनों फोर्सेस को का, को ऐसे लिख सकते हैं कि F net is equal to zero? आप ऐसा लिख सकते हैं कि F net is equal to F A B plus minus of F B A, और इसका आंसर आप जीरो लिख सकते हैं? नो, ऐसा भी आप नहीं कर सकते भाई, because this is possible यदि आप इसको एक सिस्टम मान के चलते हैं, only then it is possible. There are two bodies, so you can not add these two forces to make this net force equal to zero. तो फिर ये कब हो सकता है? यदि मान लो आप एक रिजिड बॉडी का केस लेते हैं and there are large number of particles and you are taking all these small uh, masses inside the body as a system, उस केस में आप इन सब फोर्स जो इक्वल और ऑपोजिट फोर्स रिजिड बॉडी के मासेस एक दूसरे के ऊपर लगाएँगे, उनके फोर्सेस को आप ऐड कर सकते हैं, and this is cause the internal force of the body, internal force of the body, और इसका आप नेट सम जीरो लिख सकते हैं, बट आप इसमें नहीं लिख सकते क्योंकि दो सेपरेट सिस्टम है ए और B. So in this case it is not possible. This is very very important for you to understand this. So अब मुझे उम्मीद है कि आपको NEWTON'S THIRD LAW OF MOTION जो है वो समझ आ गया होगा। हम अब इसके ऊपर एक बड़ी इंटरेस्टिंग मज़ेदार जो आपके ज्ञान के चक्षु खोल देगी ऐसी प्रॉब्लम को हम सॉल्व करते हैं। ये बहुत मज़ेदार समस्या है और कितने सुंदरता से इसको बनाया गया है, ये बहुत आपके ज्ञान में बढ़ावा करेगी। It will increase your knowledge widely. मुझे हिंदी और इंग्लिश मीडियम दोनों तरह के बच्चों का ध्यान रखना है, इसलिए I will use some time few words in Hindi and some time few words in English. But I do believe that uh, if I will speak in Hindi, if I'll try to teach in Hindi, uh, both Hindi and English student can understand it in a better way. So be careful about it. So I'm just teaching not only to the English medium student, but uh, uh, both, both students, the English as well as Hindi medium students. So Try to, uh, will now try to solve the example number 5.5. It is this, this example is very interesting. ये जो एग्जाम्पल है वो बहुत मज़ेदार आपको लगेगा। पहले हमें ध्यान से अपना जो सवाल है उसको पढ़ना है। दो आइडेंटिकल बिलियर्ड बॉल्स हैं, एक जैसी बॉल्स हैं। Strike a rigid ball with the with the same speed. एक बॉल है, uh, देखिए वो इनिशियल वेलोसिटी you velocity से एक इस बॉल में टकरा रही है, पहला डायग्राम, और इसी स्पीड से वो वापस आ रही है, and with the same speed but at the different angle. यहाँ जो, uh, यहाँ जो बॉल है, ये बॉल, पहली बॉल जो है वो इस तरीके से टकरा रही है, जो दूसरी बॉल है वो 30 डिग्री के एंगल के ऊपर दीवार के साथ टकरा रही है, and get reflected without any change in speed. ना तो स्पीड इसमें चेंज हो रही है और ना ही स्पीड इसमें चेंज हो रही है, एज शोन इन फिगर 5.6। यही है वो फिगर 5.6 जिसकी बातचीत की हुई है, राइट। सवाल आपसे है कि, uh, the direction of force on the ball due to each ball. दोनों केसेस में आपने बताना कि फोर्स की डायरेक्शन किस ओर होगी। डायरेक्शन ऑफ द फोर्स आपको निकालना है, डायरेक्शन ऑफ फोर्स ये आपको निकालना है। दूसरे में आपको निकालना है the ratio of the magnitude of impulse imparted in the to the ball by the ball. इसमें रेशियो ऑफ द, uh, मैग्नीट्यूड कितना, uh, इम्पल्स का मैग्नीट्यूड कितना होगा और इसमें इम्पल्स का मैग्नीट्यूड कितना होगा। तो इम्पल्स का मैग्नीट्यूड यदि आपने निकालना है तो वो आएगा चेंज इन मोमेंटम से। तो हम पहले फर्स्ट डायग्राम को सॉल्व करते हैं, फिर दूसरे डायग्राम को सॉल्व करते हैं, फिर उसके बाद इसकी रेशियो बनाते हैं। ओके, यदि हम एक जनरल, एक इंस्टिंक्टिव आंसर निकालने की कोशिश करें, एक अंदाज़ा लगाने की कोशिश करें, तो हमें ऐसा लगेगा कि, आ, इस बॉल, ये बॉल जब इसके ऊपर टकरा रही है तो इसमें तो जो फोर्स है वो अंदाज़ा है ये कि ये तो परपेंडिकुलर टू द बॉल लगेगा। अरे बॉल जब इसमें टकराएगी तो ये बॉल जो है वो इसको, आ, आ, ये दीवार के परपेंडिकुलर यहाँ वापस आ जाएगा। पर आप इसमें यदि आप अपने अपना अंदाज़ा लगाएं, एक अंदाज़ा भी बच्चा लगाता है कि शायद मुझे लगता है कि इसका आंसर ऐसा होना चाहिए कि जो फोर्स है वो 30 डिग्री के एंगल के ऊपर लगेगा। You just try to answer this like that कि इसमें जो फोर्स लगेगा, क्योंकि ये जो बॉल है ये यहाँ 30 डिग्री के एंगल के ऊपर टकरा रही है, तो आपको लगेगा कि जो दीवार जो इसके ऊपर फोर्स लगाएगी वो 30 डिग्री का ही लगाएगी। पर संयोगवश ये आपका आंसर सही नहीं है। अब हम इसको आपके साथ सॉल्व करने की कोशिश करते हैं और इस, अ, प्रश्न का उत्तर ढूंढने की कोशिश करते हैं। सो, सबसे पहले आप देखिए, आप फिगर नंबर 1 की ओर चलिए। इसका जो इनिशियल मोमेंटम है, अ, इसके दो कंपोनेंट बना लीजिए, एक एक्स कंपोनेंट और एक वाई कंपोनेंट। तो जो figure number one, अ, figure number, figure number 5.6 A part के ऊपर हम सबसे पहले अपना ध्यान लगाते हैं। इसमें जो initial momentum along X axis, X direction में क्या होगा, इनिशियल Momentum along x direction में क्या होगा, ये है mass of the ball and this is the velocity of the ball along x direction. और ये देखिए जरा आप, आ, बाई डायरेक्शन में इनिशियल मोमेंटम क्या होगा, क्योंकि बाई डायरेक्शन में आपका बॉल जा ही नहीं रहा है तो ये जीरो होगा। फिर आप देखिए कि जो फाइनल मोमेंटम होगा, आ, वो एक्स डायरेक्शन में कितना होगा, तो वो हो जाएगा, मास वैसे ही रहेगा, अब वेलोसिटी की डायरेक्शन जो है वो बदल चुकी है, तो वो हो जाएगा minus of m time u x. और ऐसे ही जो फाइनल मोमेंटम बाई डायरेक्शन में क्या होगा, क्योंकि तो बॉडी बाई डायरेक्शन में तो जा ही नहीं रही है, तो वो ज़ीरो हो जाएगा, राइट। सो जो चेंज इन मोमेंटम है, इसको आप फर्दर you भी लिख सकते हैं, change in momentum impulse, impulse that is the change in momentum, impulse that is equal to change in momentum. तो आ जाएगा minus m time u, so velocity along x direction is only u, so minus m time u, तो आ जाएगा minus two time m u. और हम negative sign shows that the, the, the change in impulse, जो sorry change in momentum is along the negative x direction. So जो फोर्स की डायरेक्शन होती है वो it's the direction of change in momentum. So इसका मतलब the direction of the force will be along the negative x direction. तो इस सवाल का जवाब आपको मिल गया। इसको मैं लिख दूं वन और इसको मैं लिख दूं टू, और change in momentum along y direction, ये आ गया एक्स कंपोनेंट, ये आ गया एक्स कंपोनेंट, और बाई कंपोनेंट ऑफ इम्पल्स हम लिखते हैं, Y component of impulse. Impulse का जो बाई कंपोनेंट होगा वो क्या होगा, वो हो जाएगा, ये देखिए जीरो माइनस जीरो तो ये जीरो ही रहेगा। सो इसकी तो आगे फिर चर्चा बढ़ाने की ज़रूरत नहीं है। अब हम इसके दूसरे डायग्राम को देखते हैं और ये आपको बड़ा इंटरेस्टिंग और मज़ेदार लगेगा और आप इसको झटके से समझ जाएंगे। यदि आपने अपने पुराने वीडियो बड़े ध्यान से देखे होंगे तो मुझे नहीं लगता कि आपको इसको समझने में कोई समस्या आएगी। मैं इस डायग्राम को दोबारा फिर से बनाता हूँ। ये देखिए, ये दीवार है और इस दीवार में ये उसकी एक्स एक्सिस हैगी, रेफरेंस एक्सिस आ जाएगी जिसके साथ वो एंगल बनाएगा। ये जो बॉल है वो इस दीवार के साथ टकराती है और एक्स एक्सिस के साथ ही एंगल 30 डिग्री बनाती है। ये एरो ये बताता है कि direction of the motion of the ball, और ये एरो बताता है कि टकराने के बाद जो बॉल है वो 30 डिग्री के ऊपर वापस इधर आ जाती है, और एरो दिखाता है कि ये इसकी डायरेक्शन ये रहेगी। और दोनों केसेस में यू बताता है कि उसकी जो वेलोसिटी चेंज नहीं हो रही है। हमारा सवाल ये है कि हमने निकालना है कि इस ये जो बॉल है वो वॉल के ऊपर जो स्ट्राइकिंग बॉल है उसके ऊपर फोर्स किस डायरेक्शन में लगाएगी। तो उस, उसको हम, हम इम्पल्स से निकाल सकते हैं और इम्पल्स जो होगा वो चेंज इन मोमेंटम होगा। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि मोमेंटम कितना चेंज होगा। तो पहले हम इनिशियल मोमेंटम निकालते हैं। इसके लिए हमने दो कंपोनेंट लिए हैं, एक एक्स एक्सिस में निकालेंगे और दूसरा हम वाई एक्सिस में निकालेंगे। मैं इस वेक्टर को एक्सटेंड करता हूँ इस तरीके से, राइट। तो इसका जो इनिशियल मोमेंटम होगा वो मास इंटू वेलोसिटी होगा। तो आ, हमें वेलोसिटी से ही, वेलोसिटी ही वेक्टर क्वांटिटी है और इससे हमें आइडिया हो जाएगा। देखिए ये एंगल भी 30 डिग्री होगा, इसका एक्सप्लेनेशन देने की ज़रूरत नहीं है। तो इसमें जो मोमेंटम होगा वो इस डायरेक्शन में हो जाएगा एम यू और ये हो जाएगा कॉस 30 डिग्री। आप रिजॉल्व करना जानते हैं ना, जब हम वेक्टर को रिजॉल्व करते हैं तो जिस एक्सिस के साथ वो एंगल बनाता है उसका वो कोसाइन थीटा रह जाता है। और इस एक्सिस में इनिशियल मोमेंटम क्या होगा, momentum along Y direction initial क्या होगा, वो हो जाएगा M U cosine 30 degree. Okay, resolution of the vector से आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। और अब आपके पास आ गया, ये देखिए momentum initial along x axis, initial momentum along x axis वो होगा M U, this is cos 30 degree. आपको ये हटाना पड़ेगा। Okay, so M U cos 30 degree and this initial momentum along y direction is, initial momentum along y direction is mu sin 30 degree, this part. अब आप फाइनल मोमेंटम की ओर चलते हैं। फाइनल मोमेंटम में आप इसको रिजॉल्व करिए। इसको रिजॉल्व करने से आप देखिए ये जो वेलोसिटी वेक्टर है इसका एंगल इस एक्सिस के साथ 30 डिग्री है, इसका जो ये वाला साइड हो जाएगा वो हो जाएगा m u cos 30 degree. अब देख लीजिए जो x component of the final momentum है वो कितना हो जाएगा, this is m u cos 30 degree और ये माइनस होगा क्योंकि आप समझ गए हैं, सामने वेक्टर डायग्राम से आप देख सकते हैं। और जो फाइनल मोमेंटम होगा वो रिजॉल्व करें आप। आप रिजॉल्व करना आपको सिखाया है पहले ऑलरेडी, इसकी चर्चा करने की ज़रूरत नहीं है। तो जो फाइनल मोमेंटम होगा वो क्या होगा, M U sine thirty degree. Okay, अब आप ये देख सकते हैं कि जो, आ, चेंज इन मोमेंटम है, एक्स कंपोनेंट ऑफ इम्पल्स क्या होगा इसमें, एक्स कंपोनेंट ऑफ इम्पल्स क्या होगा, final momentum minus M U cos thirty degree और minus initial momentum minus M U cos thirty degree. तो ये हो जाएगा minus two M U cos thirty degree. It's, it is, it is clear to you. And, uh, the now by component of impulse is, by component of impulse is, by component of impulse क्या होगा, देखिए जरा, उसका इनिशियल कंपोनेंट क्या है, यहाँ हम लिख देते हैं P by final, यहाँ लिख देते हैं P by final, वो क्या होगा, M U sine thirty degree. तो फाइनल को आप घटाइए, ये आ जाएगा आपके पास M U sine thirty degree और इनिशियल भी सेम ही डायरेक्शन में है, M U sine thirty degree. तो जो बाई कंपोनेंट में जो चेंज इन मोमेंटम है ज़ीरो है, और ये पहले डायग्राम में भी ऐसा ही था। ये देखिए by by component of impulse is zero, here by component of impulse is zero. और यहाँ देखिए आप गौर से, जो एक्स कंपोनेंट ऑफ इम्पल्स है वो अलोंग नेगेटिव एक्स एक्सिस है। Negative sign shows that this is along negative x axis, so that is very interesting. तो इसमें क्या है कि द डायरेक्शन ऑफ इम्पल्स, आज जो डायरेक्शन ऑफ इम्पल्स होगी वो डायरेक्शन ऑफ फोर्स होगी। आपसे पहले सवाल में, पहले पार्ट में पूछा है डायरेक्शन ऑफ द फोर्स, तो इस केस में, पहले केस में क्या होगा, आप आंसर को देखिए, ये है माइनस टू एम यू, तो वेलोसिटी नेगेटिव की नेगेटिव डायरेक्शन कौन सी होती है, नेगेटिव एक्स एक्सिस की ओर है। इसका मतलब जो फोर्स है वो परपेंडिकुलर टू द बॉल और नेगेटिव एक्स एक्सिस की ओर लगेगा। और आप X component of the impulse second diagram के लिए देखें तो उसका जो एक्स कंपोनेंट है इसमें भी नेगेटिव साइन ये बता रहा है, negative sign of velocity means this force is also perpendicular to, जो आप पहले 30 डिग्री का अंदाजा हम शुरू में लगा रहे थे, ये perpendicular to the ball along negative X axis होगा।
तो बॉल जो है वो हिट, जो बॉल इसके ऊपर टकरा रही है उसके ऊपर फोर्स लगाएगी in the negative X direction, और जो बॉल टकरा रही है बॉल दीवार के ऊपर वो फोर्स लगाएगी इसके ऊपर in the positive X direction. So this is the answer of the question. और जो दूसरे पार्ट में आपसे पूछा है कि ratio of magnitude of impulse imparted to the ball by ball. So ratio of the impulse imparted, ratio of impulse imparted, ratio of the magnitude of the impulse imparted to the ball in both the cases A and B is equal to, तो पहले केस में है मैग्नीट्यूड ही लेना है हमने, रेशियो ऑफ, यहाँ लिख देते हैं हम magnitude, ratio of magnitude of impulse imparted is equal to, इसको साफ करके लिख देते हैं, ratio of, of magnitude of impulse imparted, ratio of magnitude of impulse imparted वो आ जाएगा, पहले केस में है ये टू एम यू और दूसरे केस में है ये two M U cos thirty degree, तो इसके साथ ये कैंसिल हो जाएगा, this is one by cos thirty degree और ये हो जाएगा one upon under root three by two, जिसको आप लिख सकते हैं two by under root three, और इसको यदि आप सॉल्व करें this is nearly one point two. So this is all about this numerical problem. और आपने मुझे लगता है शायद बहुत सुंदरता से इसको सीखा भी होगा। तो और इस तरीके की आप प्रॉब्लम करें, अलग-अलग किताबें लेके मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आप सॉल्व करने की कोशिश करें, और यदि फिर कोई समस्या आती है तो कमेंट बॉक्स में लिखें, हम उसके अकॉर्डिंग उसका आंसर दे देंगे। धन्यवाद।